आज हम एक बहुत ही सिंपल बट बहुत ही लाजवाब recipe सीखेंगे, वो है चाय के साथ पाव और जो कि बटर में रोस्टेड है। तो चाय के लिए हम ले लेंगे थोड़ा सा अदरक, तीन इलायची, थोड़ी चाय पत्ती, तीन चम्मच चीनी। और ये जो प्रिपरेशन है वो तीन कप चाय के लिए है, तो इसलिए हम दो कप दूध और एक कप पानी लेंगे। हमने चार पाव लिए हैं और थोड़ा बटर लिया है। तो चलिए अब हम यहाँ चाय बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम गैस को ऑन करेंगे, उस पर हमने एक पैन रखा है और उस पैन में जब वो पैन थोड़ा हल्का सा गर्म हो जाए तो उसमें हम जो हमारा वो दो दो कप दूध है हमने उसे डाल दिया और फिर हम उसमें एक कप पानी डाल देंगे। मीनवाइल हम अदरक और इलायची को कूट लेते हैं। तो हमने क्या किया है, पहले हम अदरक को कूटेंगे। ये आप ध्यान रखिए, अगर आपने पहले इलायची को कूटने की कोशिश किया तो इलायची के दाने टूटेंगे, बिखरेंगे और वो बाहर निकल सकते हैं, तो वो दिक्कत होगी। तो पहले हमने अदरक को कूट लिया है और अब उस पर हम इलायची के दाने डाल के कूट लेंगे, तो अदरक और इलायची का फ्लेवर आपस में अच्छे से मिल जाएगा। पैन को थोड़ा ढक लेंगे ताकि दूध थोड़ा जल्दी गर्म हो जाए। दूध जब हल्का सा गर्म हो जाए उसके बाद उसमें हम चाय पत्ती डाल देंगे। चाय पत्ती को हम चम्मच से थोड़ा अच्छे से मिला लेंगे और एक या दो सेकंड तक वेट करेंगे जब चाय पत्ती अच्छे से दूध में मिल जाए। उसके बाद अब हम क्या करेंगे, हम इसमें चीनी डाल देंगे और जो हमने अदरक और इलायची कूटी थी उसे भी हम चाय के अंदर डाल देंगे। अब हम पैन को ढककर चाय को पकने देंगे। दोस्तों ये याद रखिए, चाय का जो फ्लेवर है, जो टेस्ट है, वो ज़्यादा अच्छा आता है अगर उसे हम धीरे-धीरे पकाएं और साथ ही साथ एक चम्मच से जो भी चाय पक रही है उसे मिलाते रहें। ठीक है, थोड़ी देर वेट करने के बाद हमारी चाय जो है वो पक के तैयार हो गई है। अब हम पैन को, गैस को ऑफ करेंगे और पैन को वहाँ से हटा देंगे। अब हम तैयार करेंगे अपना पाव, जिसे हम बटर में हल्का सा रोस्ट करेंगे। जो ये चाय है और स्पेशली अदरक और इलायची वाली चाय, इसके साथ बटर में रोस्टेड या बटर में हल्का सा टोस्ट किया हुआ पाव बहुत ही लाजवाब लगता है। अगर आपके पास पाव नहीं है तो आप ब्रेड ले सकते हैं।
देखिए, आप एक चीज़ ध्यान दीजिए, जब भी, भी आपके पास पाव है तो आप उसे बीच में काटिए, जैसे मैंने काटा है, तो बटर इसमें अच्छे से घुल जाता है। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, पैन के ऊपर बटर लगा लेंगे और बटर लगाने के बाद अच्छे से जो हमारा तवा है, तवा के ऊपर हमने बटर लगा लिया और बटर लगाने के बाद उस पर हमने पाव को रख दिया। जब पाव नीचे धीरे-धीरे रोस्ट हो रहा है, हम ऊपर भी हल्का सा बटर लगा लेंगे। बटर बिल्कुल आप पर डिपेंड करता है, कुछ लोगों को बहुत ज़्यादा बटर पसंद है, मैंने हल्का बटर लगाया है। और जब ये पाव सिक जाता है तो उसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। चाय हमारी रेडी है, उसे हमने छान लिया और अब हम चाय के साथ पाव को सर्व करेंगे। adrak elaichi ki chai और बटर में रोस्टेड पाव, ये बहुत ही सिंपल recipe है बट बहुत ही लाजवाब, बहुत ही ज़बरदस्त कॉम्बिनेशन है। तो ऐसी और भी रेसिपीज़ और कॉम्बिनेशंस को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल बटन पे क्लिक करें।